तो अस्सलाम वालेकुम, हाजिर अपने नई वीडियो के साथ। तो आज का हमारा topic class ten physics unit number thirteen geometrical optics में आज हम पढ़ने जा रहे हैं the power of a lens. तो इस वीडियो में हम किसी भी लेंस की क्या है बेटा पावर को कैलकुलेट करेंगे। तो पावर के हिसाब से बेटा सवालात एग्जाम में आते रहते हैं और एम सी क्यूज़ भी आते हैं, ठीक है। तो आज ये सीखते हैं कि बेटा किस तरीके से हम किसी लेंस की पावर को कैलकुलेट करते हैं। सबसे पहले कुछ बातों को समझ लें। तो लेंसेज का बुनियादी काम क्या होता है बेटा, लाइट को कन्वर्ज करना और डाइवर्ज करना। तो lenses are used to converge और डाइवर्ज इंसिडेंट लाइट रे, ठीक है। The ability of a lens to refract the ray of light depend on its focal length. जो लेंस जो है लाइट को रिफ्रैक्ट करती है वो डिपेंड करता है बेटा फोकल लेंथ पर। तो किसी लेंस की फोकल लेंथ ज़ायद भी हो सकती है और किसी लेंस की फोकल लेंथ कम भी हो सकती है, ठीक है। तो इस पिक्चर में देखिए बेटा यहाँ पे हमारे पास दो कॉन्वेक्स लेंस मौजूद हैं, ठीक है। अगर आप लेंस की शेप को देखें तो दोनों लेंसेज की शेप क्या है बेटा, सेम है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस लेंस की फोकल लेंथ को देखें तो वो यहाँ पर मौजूद है, ठीक है। तो ये जो लेंथ है फाइव सेंटीमीटर है, तो फाइव बॉक्सेस को मैंने फाइव सेंटीमीटर कंसिडर किया है। इसी तरीके से इस लेंस की अगर आप फोकल लेंथ देखेंगे तो वो टेन सेंटीमीटर आ रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि जो लेंसेज की जो फोकल लेंथ होती है वो डिपेंड करती है बेटा लेंस किस चीज़ से बना हुआ है, ठीक है, और इसके अलावा ये लेंस जो है वो किस स्फीयर से बना है, ठीक है ना। ये बात समझ में आ रही। किसी भी लेंस की जो फोकल लेंथ है वो डिपेंड करती है कि जो लेंस है वो किस मटेरियल से बना हुआ है और इसके अलावा ये किस स्फीयर से निकाला गया है, ठीक है। तो यहाँ पे जो हमारे पास दो लेंसेज हैं तो ये दोनों जो लेंसेज है वो एक ही किस्म के स्फीयर से बनाए गए, लेकिन क्या है बेटा इसका जो मटेरियल है और इसका जो मटेरियल है वो डिफरेंट है, तो इस वजह से इन दोनों की जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो भी डिफरेंट है। तो देखिए बेटा इसका फोकल लेंथ जो है वो बहुत कम है, ठीक है, और फोकस जो है वो ऑप्टिकल सेंटर के करीब है और इसका फोकस जो है वो ऑप्टिकल सेंटर से दूर है। तो ज़रा देखें बेटा जो लाइट जो है वो पैरेलल आ रही है, टकराने के बाद ये रिफ्रैक्ट कर रही है और टकराने के बाद ये भी जो है वो रिफ्रैक्ट कर रही है। तो बेटा बेंडिंग इफेक्ट इन दोनों में से किस में ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है? तो बेंडिंग इफेक्ट जो है वो इसमें ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा है और इसमें कम प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बेटा जो इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, इस लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो ज़्यादा है और इस लेंस का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो कम है, ठीक है। तो मिरर में आप देखते थे बेटा जो फोकल लेंथ हम कैलकुलेट करते थे वो कैसे कैलकुलेट करते थे, रेडियस ऑफ कर्वेचर को डिवाइड करते थे टू से, तो हमें फोकल लेंथ पता चल जाता था। लेकिन लेंस के केस में ये फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं होता है, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है किस पे फोकल लेंथ कि जो आपके पास जो लेंस का मटेरियल है वो किस चीज़ से बना हुआ है और इसके अलावा जो लेंस जो है जिस स्फीयर से बनाया गया है उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है। तो ये काफ़ी लंबी बात है, तो उम्मीद करते हैं ये बात आपको क्लियर हो गई होगी। तो आपके पास जो लेंस है इसका अगर आपने फोकल लेंथ निकालना है तो ये फार्मूला इस्तेमाल नहीं करते, ठीक है। तो ये फार्मूला सिर्फ और सिर्फ मिरर के लिए दुरुस्त है। तो अब आए इसको देखते हैं, ठीक है। तो the ability of a lens to refract the ray of light depend on its focal length, ये बात तो क्लियर हो गई। For example a convex lens with a shorter focal length bend the light ray through a higher convergence by focusing them closer to the optical centre.
तो जो कॉन्वेक्स लेंस है अगर उसका फोकल लेंथ शॉर्ट है तो वो लाइट को जो है वो बेंड करेगा, हायर कन्वर्जेंस से करेगा, ठीक है। यानी उसकी कन्वर्जिंग पावर क्या होगी बेटा, ज़्यादा होगी ऐसे कॉन्वेक्स लेंस की जिसका फोकल लेंथ शॉर्ट हो, ठीक है। तो आए देखते हैं। तो इस पिक्चर में दोबारा देखें बेटा, ठीक है, इसका फोकस इस तो इस पिक्चर में दोबारा देखें, आप इसके फोकस से वाकिफ़ हैं, फोकल लेंथ से भी वाकिफ़ है। इसका फोकल लेंथ कम है, इसका फोकल लेंथ ज़्यादा है। तो अगर आप इस पैरेलल लाइट रेज को देखें तो ये क्या है बेटा, एक शार्प बेंड करती है, ठीक है। तो क्या है, क्यों बेंड करती है शार्प बेंड, क्योंकि इसका फोकल लेंथ कम है और इसकी कन्वर्जिंग पावर ज़्यादा है। इसका फोकल लेंथ ज़्यादा है तो ये शार्प बेंड नहीं करती, ठीक है। तो इसकी Power of lens क्या है बेटा, कम है, तो इसकी कन्वर्जिंग पावर कम है और इसकी कन्वर्जिंग पावर ज़्यादा है। तो अगर हमें इस कॉन्वेक्स लेंस की पावर को कैलकुलेट करना है और इस कॉन्वेक्स लेंस की पावर को कैलकुलेट करना है तो हम फार्मूला इस्तेमाल करेंगे P is equal to one divided by F, ठीक है। तो शुरू में मैंने आपको बताया ये फार्मूला इस्तेमाल करके हम पावर कैलकुलेट कर सकते हैं। तो हमें सिर्फ और सिर्फ पता होना चाहिए बेटा फोकल लेंथ। तो इस लेंस का फोकल लेंथ है आपके पास zero point zero five metre, ठीक है, ये बात क्लियर। इसको डिवाइड करेंगे तो आपके पास वैल्यू आएगी बेटा ट्वेंटी मीटर इनवर्स। तो मीटर इनवर्स क्यों, मीटर ऊपर जाएगा तो ये मीटर इनवर्स हो जाएगा, ठीक है। तो मैंने बताया बेटा एस आई यूनिट पावर की होती है diopter, तो हमें मीटर इनवर्स को चेंज करना पड़ेगा diopter से, ठीक है। तो देखें बेटा मीटर इनवर्स, तो मीटर इनवर्स बराबर होता है diopter के, ठीक है ना। देखें P is equal to twenty multiply one metre inverse, इसको वन लिख दिया कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला, ठीक है। तो वन मीटर इनवर्स बराबर होता है वन diopter के, तो मैं यहाँ लिखता हूँ P is equal to twenty dioptre. तो इस तरीके से मैंने इस लेंस का क्या है बेटा पावर मालूम कर लिया, वो क्या है बेटा ट्वेंटी diopter, ठीक है। तो अगर इसी तरीके से मैं इस लेंस का भी पावर मालूम करना चाहता हूँ तो यही फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे, P is equal to one divided by F, P is equal to one divided by, इसका फोकल लेंथ हमारे पास ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो मीटर, ठीक है। तो जब इसको डिवाइड करेंगे तो वैल्यू आएगी आपके पास टेन मीटर इनवर्स, ठीक है। diopter में चेंज करेंगे तो मीटर इनवर्स हटेगा तो diopter लग जाएगा, तो इसकी पावर है बेटा टेन diopter. तो इन दोनों में से कौन से लेंस है जिसकी पावर ज़्यादा है, तो जाहिर सी बात है इस लेंस की पावर ज़्यादा है ट्वेंटी diopter और इसकी पावर कम है टेन diopter. तो हम यहाँ पे देख सकते हैं बेटा हाई कन्वर्जेंस किस में बेटा, इसमें है, ठीक है। कन्वर्जिंग पावर इसकी ज़्यादा है और इसकी कन्वर्जिंग पावर कम है, ठीक है। और इस बात को भी याद रखना, जो फोकल लेंथ हम कैलकुलेट करते हैं लेंस में वो इस बुनियाद पे नहीं करते हैं, ये फॉर्मूला इस्तेमाल नहीं करते हैं, ठीक है। और अब पढ़ते हैं बेटा कॉन्केव लेंस के बारे में। Similarly, a very short focal length of the concave lens will cause the light ray to diverge at high angle, ठीक है। तो अगर कॉन्केव लेंस है उसका भी शॉर्ट फोकल लेंथ है तो वो लाइट रे को क्या करेगा, डाइवर्ज करेगा हाई एंगल पे, ठीक है। शॉर्ट फोकल लेंथ होगा तो हाई एंगल पे लाइट को डाइवर्ज करेगा away from the focal point. तो आज इसको देखते हैं। तो इस पिक्चर में देखिए बेटा हमारे पास दो कॉन्केव लेंस है, ठीक है। दोनों कॉन्केव लेंस एक ही किस्म के स्फेयर से बनाए गए हैं, ठीक है। लेकिन क्या है बेटा इसका जो मटेरियल है वो डिफरेंट है, इसका जो मटेरियल है वो डिफरेंट है, तो इसके रिफ्रैक्टिव इंडेक्स में भी फ़र्क आएगा, ठीक है। तो आप देखेंगे बेटा इसका जो आपके पास फोकस मौजूद है वो ऑप्टिकल सेंटर से फाइव सी एम के फासले पर है, ऑप्टिकल सेंटर से फाइव सी एम के फासले पर है।
इसका अगर आप देखेंगे बेटा फोकस, वो देखेंगे ऑप्टिकल सेंटर से दस सी एम के फासले पर है, टेन बॉक्स, तो ये भी क्या है बेटा दस सी एम के फासले पर है। तो लेंस जो है वो एक ही नौइयत का है, लेकिन इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज है, तो इस वजह से जो इसका फोकस है वो डिफरेंट है, ठीक है। तो जो लेंस के फोकस है वो डिपेंड करता है कि बेटा लेंस जो है वो किस मटेरियल से बना है और किस स्फीयर से निकला है, यानी उस स्फीयर का सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या है। तो मैंने यहाँ लेंस के सेंटर ऑफ कर्वेचर को कांस्टेंट लिया है दोनों लेंस के लिए, तो आप देख सकते हैं दोनों लेंसेज एक ही नौइयत के हैं, सिर्फ और सिर्फ इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स चेंज है। तो यहाँ पे देखिए बेटा लाइट जो है वो पैरेलल आ रही, ठीक है, इसका जो फोकल लेंथ है वो शॉर्ट, इसका फोकल लेंथ ज़्यादा है। तो लाइट पैरेलल आ रही है, टकराने के बाद रिफ्रैक्ट होती है, ठीक है। तो अगर आप यहाँ पे इसका एंगल ऑफ डाइवर्जेंस देखेंगे, ठीक है, यहाँ पे डी रखें और एंगल ऑफ डाइवर्जेंस निकालेंगे तो इसका एंगल ज़्यादा आएगा, और इसका एंगल ऑफ डाइवर्जेंस निकालेंगे तो यहाँ पे एंगल इसका कम आएगा, ठीक है। तो इसमें क्या है बेटा हाई डाइवर्जेंस है, इसमें लो डाइवर्जेंस है, तो मीन्स कि इसकी जो पावर है, इस लेंस की पावर है वो हाई है और इस लेंस की पावर लो है, ठीक है। तो अगर हम कैलकुलेट करना चाहते हैं कि बेटा इस लेंस की पावर क्या है, तो हम फॉर्मूला इस्तेमाल करेंगे P is equal to one by F, ठीक है। तो इसमें जो आपके पास फोकल लेंथ की वैल्यू है वो है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव, ठीक है। अब जब कॉन्केव लेंस आपके पास हो तो आपने एक बात याद रखना है बेटा, कॉन्केव लेंस की जो फोकल लेंथ की वैल्यू होती है वो होती है नेगेटिव। कॉन्केव लेंस के केस में फोकल लेंथ की वैल्यू आपने नेगेटिव लेनी है, ठीक है। तो मैं यहाँ नेगेटिव लिख देता हूँ और यहाँ पे भी नेगेटिव लिख देता हूँ, ठीक है। ओके, क्लियर है। अब कैलकुलेट करते हैं तो यहाँ वैल्यू आती है मेरे पास ट्वेंटी मीटर इनवर्स, ठीक है। मीटर इनवर्स को हटाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस ट्वेंटी diopter, क्लियर। इसी तरीके इसकी अगर कैलकुलेट करें, फॉर्मूला है P is equal to one by F, P is equal to one divided by zero point one zero metre, ठीक है। और डिवाइड करने पे जो वैल्यू आती है वो आती है बेटा माइनस टेन मीटर इनवर्स, ठीक है, क्लियर। अगर मीटर इनवर्स को रिप्लेस करें तो आ जाएगा diopter. तो इसकी जो पावर आ रही है वो आ रही है बेटा माइनस टेन diopter, इसकी आ रही है माइनस ट्वेंटी diopter. तो हमें पता चला कि बेटा इसकी जो पावर है वो ज़्यादा है और इसकी पावर कम है। तो वैल्यूज़ में देखें, ये जिस तरह आप जो माइनस लिखा हुआ माइनस आपने इग्नोर कर देना है, यहाँ पे जो माइनस है इसको भी इग्नोर करना है पावर देखने के लिए। तो माइनस आपको बताता है कि बेटा ये कॉन्केव लेंस है और ये कॉन्केव लेंस है। तो इसकी पावर बेटा ट्वेंटी diopter, इसकी पावर है टेन diopter. तो हमें पता चलता है कि बेटा इसकी जो पावर है वो ज़्यादा है, जो कि ट्वेंटी diopter है, इसकी जो है वो टेन diopter है। तो इसमें जो डाइवर्जेंस आ रहा है वो ज़्यादा आ रहा है और इसमें जो है डाइवर्जेंस जो है वो कम है, ठीक है। तो इस तरीके से आपने समझ लिया कि बेटा पावर को हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो आगे थोड़ी बहुत बातें और पढ़ लेते हैं।
ठीक है, तो यहाँ तक हम पढ़ चुके थे। अब जो डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस और कन्वर्जेंस है वो हमें क्या बताता है? The degree of convergence और divergence of a light ray attained by a lens expresses its refractive power. ठीक है, तो जो भी हमारे पास डिग्री ऑफ कन्वर्जेंस आ रहा था और डिग्री ऑफ डाइवर्जेंस आ रहा था वो हमें क्या बताता है बेटा? लेंस की रिफ्रैक्टिव पावर। तो अगर आप मैं आपसे पूछूं इन दोनों लेंस में से किसकी रिफ्रैक्टिव पावर ज़्यादा है, तो रिफ्रैक्टिव पावर इस लेंस की ज़्यादा है और इसकी कम है। तो इसमें देखिए बेटा बेंडिंग इफेक्ट ज़्यादा आ रहा है और इसमें बेंडिंग इफेक्ट कम आ रहा है। ठीक है, क्लियर है ना? तो दोनों लेंसेज एक ही स्फीयर से बने, एक ही किस्म के स्फीयर से बने हुए, लेकिन क्या है बेटा इस लेंस का जो मटेरियल है वो डिफरेंट है, इस लेंस का मटेरियल जो है वो डिफरेंट है। ठीक है, the degree of convergence और divergence of a light ray attained by a lens expresses its refractive power. तो पावर ऑफ लेंस को आप डिफाइन किस तरीके से करेंगे? The power of lens is defined as the reciprocal of its focal length. ठीक है, तो किसी भी लेंस का अगर पावर आपने मालूम करना है तो आपने रेसिप्रोकल लेना है फोकल लेंथ का। ठीक है, power is equal to one divide by focal length, P is equal to one divided by F. ठीक है, पावर को रिप्रेजेंट करेंगे बेटा पी से। ठीक है, the power of a focal length is given by. ठीक है, तो इस फॉर्मूले से आप फोकल लेंथ कैलकुलेट करेंगे। हो सकता है एग्जाम में आपको पावर दे दिया जाए और पूछा जाए फोकल लेंथ क्या होगा इस लेंस का। ठीक है, तो वो भी आप कैलकुलेट कर सकते हैं फॉर्मूले को अरेंज करके। तो सोचिए अगर आपको पावर दे दिया जाए और कहा जाए फोकल लेंथ बताओ, तो आप फॉर्मूले को इस तरीके से अरेंज करके भी कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, the S I unit of power of a lens is diopter, ये भी मैं आपको बता चुका हूँ। और diopter को जो रिप्रेजेंट करेंगे वो टी से करेंगे। और आने वाली बात ये भी बता चुका हूँ, you always remember that the power of a convex lens is positive, ठीक है, and that of the concave lens is negative. तो हमने भी यहाँ पे सॉल्व किया था। ठीक है, हमारे पास जो कॉनकेव लेंस की जो पावर आई थी वो नेगेटिव में आई थी, और इधर भी देखिए कॉनकेव लेंस की जो पावर आई थी वो नेगेटिव में आई थी। ठीक है, और नेगेटिव से हमें पता चलता है बेटा ये जो पावर है ये कॉनकेव लेंस की है और ये जो पावर है ये भी कॉनकेव लेंस की है। ठीक है, तो इस तरीके से इस वीडियो में हमने सीखा कि किसी लेंस की पावर को हम किस तरीके से कैलकुलेट करते हैं। तो उम्मीद करते हैं कि बेटा ये बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।